बड़ी खबर इस वक्त की सबसे बड़ी सूचना News18 Rajasthan पर आपको बताते चले, congress की पहली लिस्ट जारी कर दी गई है।
इनके नाम का लगातार विरोध।
पहली सूची का ऐलान congress की ओर से कर दिया गया। हालांकि निश्चित तौर पर एक लंबा इंतजार करना पड़ा congress पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं, इसके साथ साथ टिकटार्थियों को भी, लेकिन जैसे ही बीजेपी की ओर से दूसरी लिस्ट जारी की गई, congress ने भी 35 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर दिया है। तो लगातार congress की ओर से दावा किया जा रहा था, कहा जा रहा था कि नवरात्रि के शुभ अवसर पर टिकटों का ऐलान करेंगे। नवरात्रि की शुरुआत होने के बाद से ही लगातार इंतजार बढ़ती चली जा रही थी, लेकिन इस बीच ये बड़ी खबर सामने आ रही है। बीजेपी ने जैसे ही दूसरी लिस्ट का ऐलान किया, महज आधे घंटे के भीतर भीतर ही congress ने पहली लिस्ट का ऐलान कर दिया है। कुल 35 नाम सामने आ चुके हैं जिन्हें चुनावी मैदान में उतारा गया है। जिताऊ उम्मीदवार का दावा, लगातार 33 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान हो चुका है। congress ने एक बड़ी घोषणा कर दी है। लगातार जिताऊ और टिकाऊ उम्मीदवारों को ढूंढने के लिए कवायदें भी की जा रही हैं। कई दौर की बैठकें congress की ओर से की गई। 200 सीटों में से 33 उम्मीदवारों के नामों का ऐलान इस वक्त congress की ओर से कर दिया गया है। सहयोगी सौरभ भी लगातार हमारे साथ जुड़े हुए। सौरभ, कुल 33 नाम जिताऊ है क्या ये सभी?
जी बिल्कुल, देखिए congress ने छोटी लिस्ट जारी करी है जिसकी बनिस्बत बीजेपी ने जो है वो करीब 124 नामों पर मोहर लगा दी। लेकिन जो नाम पहले से चल रहे थे, इनके ये जो नाम congress ने लिस्ट जारी की है इनके नाम पहले से जो है वो चल रहे थे, यानी congress ने भी बदलाव जो है वो नहीं किया है। अब कुछ इंटरेस्टिंग बातें जो है वो देखने को मिलेगी। मालवीय नगर से फिर वही मुकाबला जो 2018 में देखने को मिला था, कालीचरण सराफ के सामने अर्चना शर्मा रहने वाली है, अमित चाचान जो वर्तमान विधायक है उनके सामने अभिषेक मटोरिया जो है वो congress से मैदान में उतर चुके हैं। कोलायत से मंत्री जो है भंवर सिंह भाटी वो मैदान में है, यानी बदलाव जो है वो ज्यादा नहीं किया गया है। टोंक से sachin pilot है, सरदारपुरा से ashok gehlot है, कोई भी ज्यादा बदलाव इस लिस्ट में देखने को नहीं मिल रहा है। बड़े नामों की बात करें, नाथद्वारा से cp joshi है जो विधानसभा अध्यक्ष है, उनको जो है वो मैदान में फिर से उतार दिया गया है। यानी कोई बड़ी बदलाव जो है वो इस लिस्ट में नहीं है। यानी congress जो है वो फूक फूक कर कदम जो है वो इस लिहाज से रख रही है कि जो विरोध बीजेपी में देखने को मिल रहा था वो विरोध जो है वो
बिल्कुल, शायद इसी विरोध की वजह से पार्टी डर भी गई और इसी वजह से ज्यादा बदलाव नहीं किया गया, क्योंकि पहले तो congress की ओर से जिस तरीके से पर्यवेक्षक बनाए गए, उन्हें मैदानों में उतारा गया, रिपोर्ट सौंपा गया आलाकमान को, लग रहा था कुछ नए और फ्रेश चेहरे आएंगे सामने।
हाँ बिल्कुल ऐसा लग रहा था, लेकिन जो पहली लिस्ट है उससे तो यही लग रहा है जो वर्तमान विधायक है उन पर ही पार्टी ने भरोसा जताया है, ज्यादा किसी का बदलाव जो है वो नहीं किया है।
हम्म
कृष्णा पुनिया सादुलपुर से जो है वो लड़ेंगी, वो चुनाव पहले भी 2018 से जीती हुई है। मंडावा से रीटा चौधरी जो है वो जीती हुई है। अब नरेंद्र खीचड़ के सामने उनका मुकाबला जो है वो देखने को मिलेगा।
हम्म
ममता भूपेश कल जिस प्रकार से नाम CM Gehlot ने संकेत दे ही दिए थे, दानिश अबरार, मुकेश भाकर, चेतन सिंह डूडी, यानी किसी प्रकार का बदलाव जो है वो congress ने अपनी लिस्ट में नहीं किया है।
हाँ। हम्म
ये एक बहुत बड़ी बात है कि जो विरोध की बात की जा रही थी कि congress की लिस्ट आने के बाद कुछ विरोध हो सकता है, उस विरोध को संभवतः थामने की कोशिश जो है वो congress ने इस लिहाज से की है कि सब जब जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएंगे ऐसे ऐसे जो है वो लिस्ट की घोषणा जो है वो की जाएगी।
बिल्कुल।
बायतू से हरीश चौधरी का नाम जो है वो पहले भी वो विधायक रह चुके हैं, साथ ही क्या नाम वल्लभ नगर से जो है वो प्रीति गजन सिंह जो है वो मैदान में उतरी हुई है।
हम्म
तो तमाम महेंद्रजीत सिंह मालविया जो लगातार बागीदोरा से जो है वो चुनाव लड़ते आए हैं, कुशलगढ़ से रमीला खड़िया जो निर्दलीय जीती थी पिछली बार, उनको मैदान में उतार दिया गया है। यानी किसी प्रकार का बदलाव congress ने कम से कम नहीं किया है।
हम्म
हिंडोली से अशोक चांदना का ही नाम जो है वो है। डेगाना से विजयपाल मिर्धा जो ज्योति मिर्धा के भाई हैं, उनका जो है वो मैदान में उतार दिया गया है। दिव्या मदेरणा ओसिया से मैदान में है। किसी प्रकार का बदलाव इस लिस्ट में नहीं देखने को मिल रहा है। यानी congress जो है वो बहुत ध्यान से, क्योंकि जिस प्रकार से लिस्ट आने से पहले ही तमाम जो प्रत्याशी हैं उनको संकेत congress द्वारा दे दिए गए थे, आला कमान द्वारा ये संकेत दे दिए गए थे कि आप तैयारी करें, लेकिन अब लिस्ट जो है जारी की है लेकिन वो बहुत छोटी है, यानी अगले 2, 4, 5 दिन में फिर जो है वो congress अपनी लिस्ट जारी कर सकती है।
हम्म हम्म बिल्कुल। हम्म
लेकिन बीजेपी ने बाजी जो है वो मार ली है और बड़ी लिस्ट पहले 41 और अब 83, यानी 100 से ज्यादा सीटों पर जो है वो अपने उम्मीदवार उतार दिए हैं। तो अब देखना होगा कि बीजेपी में किस प्रकार का विरोध होता है, और चूंकि यहां पर भी congress में भी ऐसा उम्मीद थी कि बड़ी लिस्ट जो है वो आएगी, क्योंकि 100 से ज्यादा नामों पर चर्चा हुई थी और ज्यादातर नामों पर सहमति बन गई थी, लेकिन संभावना इसी के विरोध को देखते हुए कि कहीं ज्यादा विरोध ना हो, इस लिहाज से बड़े नाम
बिल्कुल।
शांति धारीवाल का लिस्ट में नाम शामिल नहीं है, पूरी कैबिनेट आई है।
जो है वो इसमें जारी कर दिए।
शांति धारीवाल के अलावा पूरी कैबिनेट और लालचंद कटारा का नाम नहीं।
शांति धारीवाल का नाम नहीं है, ज्यादातर मंत्री जो वर्तमान में मंत्री
आओ ना इधर आओ ना,
हम्म
हैं उनके नाम इसमें है, लेकिन शांति धारीवाल का नाम नहीं है। लवली हमारे साथ लगातार मौजूद है।
जी।
लवली, शांति धारीवाल का नाम इस लिस्ट में नहीं होना किस प्रकार के संकेत दे रहा है?
आज देखिए, बिल्कुल आला कमान को जो ये कह सकते हैं, हालांकि उनकी सीट का ऐलान अभी तक नहीं किया गया, लेकिन शांति धारीवाल की सीट के साथ साथ में दो जो मजबूत मंत्री, तीन मजबूत मंत्री महेश जोशी, साथ साथ में शांति धारीवाल और इसके अलावा लालचंद कटारिया, तीन नाम अभी रोके गए हैं और अभी 33 की ही लिस्ट आई है, क्योंकि अभी रोकना ही यही कहा जाएगा, टिकट कटना अभी हम नहीं कह सकते, क्योंकि शांति धारीवाल अपने बेटे के लिए मांग रहे थे टिकट और इस तरह की खबरें आई थी कि पुत्र पुत्रियों को टिकट नहीं दिया जाए, बजाय उन्हीं दावेदारों को मैदान में उतारा जाए। लेकिन शांति धारीवाल का नाम काफी चर्चाओं में रहा, मध्य प्रदेश से लेकर मसलों को लेकर के वो विवाद में रहे और उन्होंने ashok gehlot के लिए झंडा उठाया और पूरी तरीके से विद्रोह जो कह सकते विरोध जो था उन्होंने अपने ऊपर लिया। तो अब ashok gehlot भी चाहते हैं कि उन्हें टिकट मिले, ऐसी मंशा जो है वो सभी के लिए एक दूसरे के लिए मोहब्बत बताई जा रही है। पायलट भी विरोध नहीं कर रहे हैं, ashok gehlot भी विरोध नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस पहली लिस्ट के अंदर अधिकतर नाम वही है।
बिल्कुल 100 नामों पर चर्चा और सिर्फ 30-33 नामों पर ऐलान किया गया है। यह बड़ा इंडिकेशन है कि congress को लिस्ट जारी करने में कितनी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। सहयोगी आयुषी इस वक्त हमारे साथ न्यूज रूम से जुड़ चुकी हैं। आयुषी, कौन कौन से उम्मीदवार उतारे गए हैं congress की ओर से मैदान में?
देखिए प्रियंका, जिस हिसाब से जैसे ही बीजेपी ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी की, उसके बाद से congress ने भी अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी है।
जी।
वो लिस्ट हम अपने दर्शकों को दिखा रहे हैं। देखिए ये 33 सूची जो जारी की गई है, अमित छाछन, देखिए भंवर सिंह भाटी, ये वो नाम जो sachin pilot, देखिए टोंक से इनको टिकट दिया गया है। और देखिए ममता भूपेश को भी प्रियंका यहाँ पर टिकट दिया गया है। और कल ही वो तस्वीरें हमने दिखाई थी, प्रियंका गांधी ने रैली को संबोधित किया था और ममता भूपेश भी वहां पर मौजूद थी और ममता भूपेश को टिकट दिया। और कई ऐसे चौंकाने वाले नाम जो congress ने,
और ये नाम तो सीएम ने पहले ही क्लियर कर दिए थे और अपील भी की थी कि ममता भूपेश को जिताएं वहां से।
बिल्कुल प्रियंका, ममता भूपेश के लिए अपील भी यहां पर की गई थी, CM ashok gehlot ने किया था और वो टिकट आ गया है।
जी।
और देखिए एकजुटता का जो संदेश कल दिया गया था प्रियंका, वहां पर जब रैली हुई थी तो भी साफ साफ जाहिर होता हुआ नजर आया।
बिल्कुल।
कई ऐसे चौंकाने वाले नाम जैसे कि देखिए दिव्या मदेरना को टिकट दिया गया है और कई बड़े नाम आपको बता दें कि देखिए जैसे कि महेंद्रजीत सिंह मालवीय को भी टिकट दिया गया है, cp joshi प्रियंका उनको भी टिकट दिया गया है, मुकेश भाकर उनको टिकट मिला है, टीकाराम जूली उनको भी टिकट मिला है। यानी कल मुख्यमंत्री ashok gehlot ने जिनके नाम भी लिए थे उनमें से कई नाम भी इसमें शामिल है।
बिल्कुल।
तो देखिए जैसे ही बीजेपी ने अपनी दूसरी लिस्ट जारी की और ट्वीट भी किया गया प्रियंका, हमने देखा बीजेपी ने ट्वीट करके ये कहा है कि आखिर इंतजार की घड़ी खत्म होती जा रही है, कब congress अपनी पहली लिस्ट जारी करेगी। लेकिन बीजेपी ने जैसे ही दूसरी लिस्ट जारी की उसके बाद से congress ने अपनी पहली लिस्ट जारी कर दी। यानी कि congress इंतजार कर रही थी कि बीजेपी अपनी दूसरी लिस्ट जारी करे।
बिल्कुल, सुबह से ही सस्पेंस बरकरार था।